हेलो प्यारे बच्चों, मैं विवेक कुमार एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे आपके और सभी के प्यारे चैनल nand kishore classes पे। बच्चों अपनी सेवन पी एम सीरीज को फिर से हम लेके आए हैं और आज d block elements का लेक्चर नंबर टू रहने वाला है। पिछले वीडियो में d block element के हमने कुछ एक बातें करी थी, ट्रांजिशन एलिमेंट और डी ब्लॉक में फर्क देखा था, कुछ एक प्रॉपर्टीज भी पढ़ी थी जिसमें Atomic Radii, एटमाइजेशन एंथैल्पी और आयनाइजेशन एंथैल्पी को थोड़ा बहुत कवर अप किया था। आज के वीडियो में शुरुआत हम करेंगे Atomic Radii से ही, क्योंकि हमने पिछले वीडियो में लेफ्ट टू राइट जाने का रीजन समझा था, क्या था, पुअर शील्डिंग और डी इफेक्ट। आज हम देखेंगे Top to Bottom अगर जाते हैं तो Atomic Radii कैसे d block elements में वेरिएशन आता है। तो चलो भाई शुरू करते हैं। थोड़ा सा मैं एक बार को आपको ये दिखाना चाहूंगा पीरियोडिक टेबल जो कि थी अपनी। यहाँ पे d block elements आपको दिख रहे हैं क्या? d block elements, थोड़ा रेड कलर ले लेता हूँ मैं और ध्यान से देखिए, d block elements यहाँ से लेके हमारा ये पूरा डिब्बा है, यहाँ से यहाँ, ठीक है, दिख रहा है क्या? तो हमने बात की थी इधर की ओर चलने पे क्या होता है सर, शुरुआत में साइज डिक्रीज करता है, फिर कांस्टेंट हो जाता है, फिर इंक्रीज हो जाता था कॉपर और जिंक के केस में। मतलब क्या है, मैं इसको एक बार को ऐसे लिख देता हूँ यहाँ पे Atomic Radii में, देखो खैर यहाँ पे मान लीजिए हम लेते हैं थ्री डी सीरीज की बातें कर रहे हैं, थ्री डी सीरीज में तो थ्री डी सीरीज में कौन आता है बच्चों? Scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc, ठीक है। ये हमारी क्या थी बच्चों, थ्री डी सीरीज थी। अच्छा जरा मैं एक वो ले लेता हूँ अपना एरो, और एरो ले लेते हैं व्हाइट कलर से, ठीक है। अब देखो यहाँ से यहाँ जब तक जाने में क्या हो रहा था, क्रोमियम से लेके लगभग लगभग मैंगनीज तक हमारा साइज डिक्रीज कर रहा था। डिक्रीज होने का रीजन क्या था बच्चों? डिक्रीज होने का रीजन सर क्या था कि जो जेड इफेक्टिव होता है सर, जेड इफेक्टिव होता था जेड माइनस सिग्मा, ठीक है। जेड इफेक्टिव क्या होता है, जेड माइनस सिग्मा, सिग्मा होता है शील्डिंग इफेक्ट का कांस्टेंट, ठीक है। मतलब शील्डिंग इफेक्ट क्या होता है, यहाँ पर यहाँ तक इधर से इधर जाने में हमारा जेड इफेक्टिव सर डोमिनेट कर रहा था सिग्मा को, जिसके कारण इधर जाने पे एटॉमिक नंबर तो इंक्रीज हो रहा था, लेकिन ये चीज इससे बड़ी थी, मतलब ये चीज छोटी आ रही थी जेड इफेक्टिव से, इसलिए ओवरऑल जेड इफेक्टिव बढ़ रहा था। और आपको पता है जेड इफेक्टिव अगर बढ़ेगा तो भैया साइज क्या होगा, छोटा होगा। मतलब क्या है, जेड इफेक्टिव क्या होता है सर, ये सभी इलेवेंथ क्लास की बातें हैं। मान लो यहाँ एक क्या है, न्यूक्लियस है और यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन है, तो इस इलेक्ट्रॉन को जिस ताकत से न्यूक्लियस घसीट पा रहा है वही जेड इफेक्टिव है एक तरीके से समझ लो। तो जेड इफेक्टिव अगर बढ़ेगा तो ज्यादा घसीट लेगा, मतलब साइज उतना छोटा कर देगा, समझ लो। और जेड इफेक्टिव क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि भैया जेड इफेक्टिव यहाँ डोमिनेटिंग है सिग्मा से, तो जेड ओवरऑल बढ़ेगा पर ये चीज घटेगी, छोटी है इससे, इसलिए मतलब कुल मिला के माइनस करके ऐसा आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक साइज क्या कर रहा था सर, डिक्रीज कर रहा था, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं बच्चों आयरन, कोबाल्ट, निकल, निकल तक, तो यहाँ तक लगभग लगभग साइज क्या हो गया था, कांस्टेंट हो गया था, और फिर लास्ट में अगर मैं बातें कर लूँ कॉपर और जिंक, इस केस में क्या हो गया था बच्चों, साइज इंक्रीज कर गया था, इंक्रीजेस। रीजन क्या है थोड़ा सा मैं एक बल को और एक्सप्लेन कर दूं, because इसमें कई बच्चों को डाउट्स रहते हैं। रीजन के तौर पे देखो यहाँ पे मैं थोड़ा बनाना चाह रहा हूँ। अगर मैं बात करूँ, ये है हमारा लास्ट वैलेंस शेल और ये हो जाती है हमारी पेनल्टीमेट सेल, ठीक है, एन माइनस वन, ये हो गई N minus one D subshell, और ये हम बात कर रहे हैं एन, लेकिन कौन सी, एस वाली सबसेल, ठीक है, एन एस। जैसे आपको पता होगा अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में लिखूँ स्कैंडियम की तो वो हो जाएगी भैया four S two three D one, इस टाइप से कुछ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगी स्कैंडियम की, ठीक है बच्चों। तो हुआ क्या कि जो एस ऑर्बिटल है वो आउटर मोस्ट है, बाहर है, और डी ऑर्बिटल अंदर है। तो अभी डी ऑर्बिटल में एक ही इलेक्ट्रॉन है, अभी डी ऑर्बिटल में बच्चों क्या है, एक ही इलेक्ट्रॉन है, तो मान लो मस्त यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन है, लेकिन एस में सर पहले से भी दो भरे हुए हैं, ठीक है, भरे हुए, मैंने कहा कोई बात नहीं। अब होगा क्या, आगे आप बढ़ते हुए स्कैंडियम के बाद बच्चों आएगा हमारा नंबर किसका, स्कैंडियम टाइटेनियम। तो टाइटेनियम में क्या आ जाएगा, four S two three D two. तो यहाँ पे अब दो इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे, मान लेते हैं, अरे यार बार बार कलर बदलना पड़ रहा है, अच्छा ठीक है, मान लेते हैं अब दो इलेक्ट्रॉन्स आ गए। क्योंकि डी ऑर्बिटल की शील्डिंग इफेक्ट कमजोर होती है, इस कारण से देखो शील्डिंग कहने का मतलब है ये जो इलेक्ट्रॉन्स है अंदर वाले बाहर वाले को रिपेल जो करते हैं जिस ताकत से, उसको बोलते हैं कि भैया ये शील्ड कर रहे हैं, न्यूक्लियस को बचा रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन का रिपल्शन मतलब जो अट्रैक्शन है न्यूक्लियस से उसको कमजोर कर रहे हैं। सोचो अगर यहाँ पे मान लो तुम बैठे हो, यहाँ पे एक नंबर पे आप बैठे हैं और ये वाला इलेक्ट्रॉन आपको देखेगा तो ये क्या कहेगा, तुम रिपेल हो, क्योंकि दोनों नेगेटिव नेगेटिव चार्ज है। तो ये रिपल्शन जो आ रहा है, इस रिपल्शन से इसका जो इधर से अट्रैक्शन है वो डिक्रीज कर रहा है, इसलिए हम बोलते हैं कि ये इलेक्ट्रॉन इसको शील्ड कर रहा है। परंतु ये इलेक्ट्रॉन क्योंकि डी ऑर्बिटल का है और डी ऑर्बिटल पुअर शील्डर होता है बच्चों, क्या होता है, पुअर शील्डिंग इफेक्ट होता है इनका, इस वजह से भैया सर हमारे को शील्डिंग इफेक्ट पुअर होगा, मतलब शील्ड नहीं कर पाएगा, यानी पास आ जाएगा, मतलब शील्ड ना कर पाना मतलब इसको धक्का ना दे पाना, धक्का देगा तभी तो शील्ड करेगा, शील्ड मतलब इससे बचाना, न्यूक्लियर चार्ज के जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है उससे दूर करने का मतलब शील्ड करना हो गया। तो भाई जब पुअर शील्डर होंगे तो इससे बचा नहीं पाएंगे, यानी ये पास आ जाएगा और ओवरऑल साइज डिक्रीज होता है थोड़ी दूर तक। लेकिन जैसे जैसे डी में इलेक्ट्रॉन्स बढ़ते जाते हैं, मान लो एक हुआ, दो हुआ, फिर तीन हुआ, फिर चार हुआ, पांच होने लग गया, जब हम बात करने लग गए आयरन, कोबाल्ट, निकल, इन तीनों तक जब इलेक्ट्रॉन्स डी में बढ़ते गए तो आपस में इनका इतना ज्यादा समझ लो इलेक्ट्रॉनिक चार्ज हो गया कि इन्होंने इसको रिपेल करना शुरू कर दिया, मतलब एक तरीके से शील्डिंग इफेक्ट डोमिनेट होने लग गई। पुअर शील्डिंग था ठीक है डी ऑर्बिटल, लेकिन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ने के कारण ये शील्डिंग बाहर वाले फोरेस्ट पे बढ़ने लग गई और थोड़ा बहुत साइज क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। और फिर अचानक से जब हम बात करने लग गए थ्री डी नाइन और थ्री डी टेन की, कॉपर और जिंक वगैरह जब चले गए, तो वहां पे डी इलेक्ट्रॉन लगभग लगभग बहुत ज्यादा हो गए। डी में नौ दस इलेक्ट्रॉन आने के कारण बहुत रिपल्शन हुआ, उन्होंने इतनी शील्ड कर दी कि साइज इंक्रीज कर दिया।
आपको पता है शील्डिंग इफेक्ट बढ़ेगा तो साइज इंक्रीज होता जाएगा, समझ लो। ये इसको शील्डिंग अगर नहीं कर पाएगा तो साइज घटता जाएगा, शील्डिंग इफेक्ट बढ़ता जाएगा तो इंक्रीज होता जाएगा, समझ गए होगे बात, ठीक है। खैर आज जो हमें समझना था बच्चों, कहाँ गया, ओहो माफ करना, आज जो हमें समझना है Atomic Radii ही समझनी है, परंतु हमें बच्चों ये चीज समझनी है कि भैया sir atomic radii top to bottom क्या होती है। हमने ये तो बात की लेफ्ट से राइट जाने पे ऐसा ऐसा है, पर हमें पढ़ना है बच्चों टॉप टू बॉटम क्या हो जाती है एटॉमिक रेडियस के साथ इन d block elements. तो चलो हेडिंग लिख लो, top to bottom, top to bottom, ठीक है। ये पिछले वीडियो में बात हो गई थी, आज हम देखेंगे ओहो क्या क्या आ जाता है टॉप से बॉटम जाने पे क्या होता है Atomic Radii में। तो थोड़ा सा मैं एलिमेंट्स लिख लेता हूँ यहाँ पे, हमारा स्कैंडियम, टाइटेनियम, और इधर ऐसे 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 निकुंजन, ठीक है। फिर नीचे हो जाता है लैंथेनम, ला हफ्ता, वरना रिस्क उठा, इधर भी टेक, इधर, ओ सॉरी ये ला, ला हफ्ता इधर होता है, ठीक है। यट्रियम, जिरकोनियम, शायद से मैंने इसको उल्टा कर दिया है, ला हफ्ता वाली लाइन नीचे आ जाएगी, माफ कीजिएगा बच्चों। लैंथेनम क्योंकि क्या आएगा बच्चों, नीचे आ जाएगा, थोड़ा सा माफी चाहूंगा मैं। ये आ गया यट्रियम, जिरकोनियम, कहाँ तक जाएगा, कैडमियम तक। फिर आ जाएगा बच्चों लैंथेनम से लेके हाफनियम, फिर ऐसे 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 मरकरी तक, ठीक है, जिंक कैडमियम मरकरी। अच्छा ठीक है, ये हमने ऐसा कुछ बना दिया। अब बात करूँ सर कि नीचे जाने पे होगा क्या। नीचे जाने पे ऐसे अगर हम आ रहे हैं, इस किसके अलोंग मूव कर रहे हैं, ग्रुप के अलोंग। तो अब ग्रुप के अलोंग मूव करने पे सर क्या होगा साइज के साथ, एटॉमिक साइज के साथ। तो देखो बच्चों, अगर मैं बात करूं इधर की, ये हो जाता है हमारा थर्ड ग्रुप। क्या हो जाता है, थर्ड ग्रुप। ग्रुप तो पता है ना। थर्ड ग्रुप में बच्चों नॉर्मली जैसे नीचे जाने पे साइज इंक्रीज होना चाहिए क्योंकि नंबर ऑफ सेल्स बढ़ रही हैं, तो वही फैक्टर होता है। यानी कि यहाँ पे अगर थर्ड ग्रुप की बात करूँ तो लेफ्ट, अरे लैंथेनाइट का साइज अपना यट्रियम से बड़ा होता है और उसका भी साइज स्कैंडियम से बड़ा होता है। कुछ मिला के नीचे जाने पे साइज बढ़ रहा होता है, समझ रहे हो। नीचे जाने पे क्या होता है, साइज इंक्रीज हो रहा होता है बच्चों, नॉर्मल ट्रेंड फॉलो हो रहा होता है, ठीक है। इसको डब्बे में करके ऐसे लिख लें आप, लेकिन इतना लिखो, लेकिन जब हम भैया बात कर रहे हैं इधर नीचे जाने में, इधर नीचे जाने में, इन सभी एटम्स में, मतलब फोर्थ ग्रुप से, फोर्थ ग्रुप से अगर ग्रुप नंबर टेन, टेंथ ग्रुप जो कि डी ब्लॉक का है, अगर इसमें हम मूव कर रहे हैं बच्चों डी ब्लॉक में फोर्थ ग्रुप से टेंथ ग्रुप में, तो हमने देखा सर कि थ्री डी सीरीज से फोर डी में तो आने में साइज बढ़ा, थ्री डी ये फोर डी सीरीज ये फाइव डी सीरीज, तो थ्री डी से फोर डी आने में तो थोड़ा बहुत इंक्रीज हुआ साइज का, but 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 four D series और फाइव डी सीरीज का लगभग लगभग साइज सिमिलर हो जाता है, इंक्रीज नहीं होता है। इसका रीजन क्या दिया गया, इसका रीजन सर दिया गया lanthanoid contraction को, lanthanoid contraction, contraction.
अभी इसको भी समझाते हैं, एक्सप्लेन करते हैं, परंतु इसको बना लो जब तक अपनी अपनी कॉपीज के अंदर। लिख लिया? चलो अच्छा यार थोड़ा सा कैमरे को मैं सेट कर देता हूँ ना, ऐसे जूम कहाँ गया, ठीक है अब ठीक है, ओके। तो हमने क्या कहा कि भैया Lanthanoid Contraction का रीजन है, ऐसी ऐसी बातें। बात क्या हुई बच्चों, देखो होता क्या है, अगर मैं पीरियोडिक टेबल तुम्हें दिखाऊं तो तुम शायद समझ जाओगे कि सर ये देखो लैंथेनम का एटॉमिक नंबर क्या है बच्चों, 57। लैंथेनम याद रखना डी ब्लॉक एलिमेंट होता है। लोग सोचते हैं Lanthanoid Contraction आज चले जाते हैं एफ ब्लॉक में। खैर लैंथेनम, लैंथेनम क्या है बच्चों, हमारा डी ब्लॉक का एलिमेंट है, एटॉमिक नंबर 57। उसके बाद ये जो हाफनियम आ रहा है बच्चों, इस हाफनियम का एटॉमिक नंबर बच्चों क्या है, एच एफ है लगभग लगभग 72। तो देखो 57 था, इसके बाद 72 एटॉमिक नंबर आए, यानी इधर के बीच में कुछ थे जिनकी प्रॉपर्टीज क्योंकि मैच नहीं कर रही थी भाई, ये सभी क्या है, सीरियम से लेके लुटेनम, लूटेनम तक ये जो प्रॉपर्टीज थी इनकी मैच नहीं कर रही थी डी या फिर ट्रांजिशन एलिमेंट से, तो हमने इनको एक अलग नाम दे दिया इनर ट्रांजिशन एलिमेंट या फिर एफ ब्लॉक एलिमेंट या फिर रेयर एलिमेंट, और हमने नीचे की ओर इनको प्लेस कर दिया। परंतु ये है तो यहीं पे, ये देखो स्टार मार्क करके दिखाया गया है इसमें, इसका मतलब ये प्रेजेंट यहीं पे है, बस हमने उसको नीचे क्यों मेंशन किया ताकि भैया एक गुच्छे में लगा दे कि इनकी प्रॉपर्टीज सेम है, इनकी प्रॉपर्टीज इधर सेम है, समझ रहे हो। तो भाई लैंथेनम से इधर जाने पे अगर मैं बात करूँ एटॉमिक नंबर इंक्रीज हो रहा है, लेफ्ट से राइट जाने पे क्या होता है, साइज डिक्रीज होता है। तो लैंथेनम का ठीक है नीचे आए साइज बढ़ा, पर लैंथेनम से जब हम हाफनियम जा रहे हैं तो हमें तो लग रहा है डायरेक्ट जा रहे हैं, ये क्या है थर्ड ग्रुप है और ये फोर्थ ग्रुप है। तो बच्चों थर्ड से फोर्थ ग्रुप में जाने में हमें फील हो रहा है कि हम डायरेक्टली जा रहे हैं, परंतु बीच में इतनी सारी ये सब आते जा रहे हैं, मतलब हमारा सीरियम से अट्ठावन से लेके लगभग लगभग इकहत्तर तक, लूटेनम तक, यहाँ तक जब तक हम जा रहे हैं तो क्या हो रहा है, धीरे धीरे इधर से इधर जाने पे सर क्या होगा, साइज डिक्रीज होगा, लेफ्ट से राइट जाने पे साइज घटता जाएगा। तो जो साइज बढ़ा था भाई यट्रियम से जिरकोनियम लैंथेनम आने में जो साइज का इंक्रीज हुआ वो इधर जाते आते धीरे धीरे इतना घटता गया, इतना घटता गया कि जिरकोनियम का साइज और हाफनियम का साइज बराबर हो गया। क्या हो गया भैया, जिरकोनियम का साइज सर हाफनियम के साइज के इक्वल हो गया। कहाँ गया यार, आजा आजा, ठीक है। तो भैया जिरकोनियम और हाफनियम का साइज लगभग लगभग सेम हो गया। वही चीज मैंने यहाँ लिखी, फोर डी और फाइव डी सीरीज लगभग लगभग इनके साइजेस सेम हो जाते हैं इन दोनों के। समझ रहे हो क्या बच्चों, फीलिंग समझे? क्योंकि सर यहाँ पे बीच में बहुत सारे क्या थे, लेंथेनॉइड एटम्स थे, मतलब लेंथेनॉइड एटम नहीं, लेंथेनॉइड के एलिमेंट थे, इसलिए हमने बोला सर इधर की ओर जब हम जा रहे थे उसमें तो साइज डिक्रीज होता गया एटॉमिक नंबर इंक्रीज होने से, और फिर इतना ये डिक्रीज हो गया कि जिरकोनियम के बराबर हो गया। सोचो जिट्रियम से जब लैंथेनम गए तो साइज किसका बड़ा है, लैंथेनम का, यानी इसका छोटा है, ठीक है। तो जब नीचे गए हम लोग तो भैया इसका साइज बड़ा है। अब जब इधर जाते गए तो डायरेक्टली अगर हाफनियम में गए होते तो इसका भी साइज इससे बड़ा आता, परंतु बीच में बहुत सारे लोग आ गए हैं जिसके कारण क्या हुआ, इनका इनका साइज लगभग लगभग सिमिलर हो गया। यही चीज कहने का मतलब है, और इसका नाम दे दिया गया Lanthanoid Contraction. याद रखना ये फोर्थ ग्रुप से बच्चों टेंथ ग्रुप तक होता है। सब बच्चे याद तो इसको कर लेते हैं पर वो रीजन यहाँ पे भी लगा देते हैं, जबकि थर्ड ग्रुप के अंदर lanthanide contraction देखने को नहीं मिलता है। इसको एक्सेप्शन के तौर पे याद रखो, चाहे मजे के तौर पे, पर याद रखना, ठीक है। देख लो इसको, आगे बढ़ते हैं फिर। देख लिया, चलो भाई ये आज मेरा कंप्यूटर आजकल इस हिल क्यों रहा है इतना। अच्छा भाई सर ठीक है, साइज वगैरह सेम होने लग गया। देखो यार जब साइज में सिमिलरिटीज होती है ना तो इसकी कुछ एक कॉन्सिक्वेंसेस हमें देखने को मिलते हैं। कॉन्सिक्वेंसेस का मतलब होता है परिणाम। क्या मतलब होता है? परिणाम, मतलब फायदा या नुकसान, वही चीजें कि आखिर काम को करके क्या परिणाम मिला, क्या रिजल्ट मिला, वही चीज। तो इससे क्या हुआ कि हमने देखा सर कि फोर डी सीरीज की साइज लगभग लगभग फाइव डी सीरीज के बराबर हो गया है ना। नीचे जाने पे साइज बढ़ना चाहिए था पर वो इक्वल इक्वल लगभग लगभग हो गया। इसका मतलब उनका जब साइज, कई सारी प्रॉपर्टीज ऐसी होती हैं बच्चों जो साइज पे ही डिपेंड करती हैं। अगर साइज सेम है यानी केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज सेम होने लग गई तो हमने देखा थ्री डी और फोर डी के लगभग लगभग, सॉरी फोर डी और फाइव डी के जो लगभग लगभग एलिमेंट्स हैं फोर डी एंड फाइव डी के, उनके साइजेस सेम होने की वजह से उनकी सिमिलर प्रॉपर्टीज देखने को मिल गई। साथ ही साथ जब प्रॉपर्टीज सेम होंगी आपस में, अगर तुमने एक बार को मिक्स कर दिया है तो उन्हें अलग करना मुश्किल होगा। मतलब क्या है, जैसे अगर मैं बोलूं यहाँ पे पानी है, इस पानी के अंदर अगर तुम क्या डाल दो, एक कोई सॉलिड चीज डाल दो, जैसे सिक्का, एक सिक्का डाल दिया तो आप पानी में से सिक्के को अलग कर सकते हो, लेकिन अगर नमक डाल दिया तो नमक डिजोल्व हो जाएगा। अब थोड़ा सेपरेट करना मुश्किल होगा, उसको भी आप कर सकते हो, वेपरेट कर दोगे पानी को तो पानी पानी उड़ जाएगा और जो बचा रह जाएगा सॉलिड वो क्या रहेगा, नमक, ठीक है। लेकिन जब कुछ ज्यादा ही प्रॉपर्टीज में सिमिलरिटी हो, जैसे अभी तो पानी और नमक के बीच में प्रॉपर्टीज में डिसिमिलर है, पानी एक लिक्विड स्टेट था और नमक एक सॉलिड स्टेट था, तब भी उसको सेपरेट करना थोड़ा मुश्किल हुआ। पर भैया यहाँ प्रॉपर्टीज इतनी साइज में क्योंकि सिमिलरिटी आ जाती है तो प्रॉपर्टी बहुत सिमिलर हो जाती है और यहाँ सेपरेट करना बड़ा डिफिकल्ट हो जाता है बच्चों। क्या होता है, सेपरेट करना डिफिकल्ट हो जाता है। पूछता है इसका रीजन क्या है, तो lanthanide contraction इसका रीजन है बच्चों। और फिर हम यूज करते हैं इलेवेंथ क्लास में भी आपने सुना हो आयन एक्सचेंज मेथड वगैरह। आयन एक्सचेंज मेथड नाम सुना है, हार्ड वाटर को उसमें सॉरी हार्ड वाटर को मतलब परमानेंट हार्ड रिमूव करने के लिए यूज होता था ये। इसी टाइप के मेथड्स फिर यूज होते हैं डिस्टिलेशन वगैरह से, सिंपल डिस्टिलेशन से हम इन्हें अलग नहीं कर सकते, ठीक है। फिर नीचे आने पे डेंसिटी भी, मतलब नीचे आने पे नहीं, डेंसिटी भी इंक्रीज कर जाती है, ये कहने का मतलब है। कॉन्सिक्वेंसेस के ये हैं, क्योंकि साइज में सेम रहेगा। देखो बोला क्या है कि इनका इनका अबाउट अबाउट साइज सेम होता है, यानी वॉल्यूम इनका सेम रहेगा, वॉल्यूम will same. भाई साइज मतलब क्या, वॉल्यूम से आप रिलेट कर सकते हो। अच्छा अब क्योंकि भाई धीरे धीरे अगर मैं बात करूं फोर डी से जब तुम फाइव डी मूव कर रहे हो, फाइव डी, फोर डी से जब आप फाइव डी मूव कर रहे हो तो बच्चों एटॉमिक नंबर तो बढ़ ही रहा है। एटॉमिक नंबर बढ़ने से आप बोल सकते हो ओवरऑल मास तो इंक्रीज कर ही रहा है। मास क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है। तो भाई मास इंक्रीज कर रहा है, वॉल्यूम भी इंक्रीज कर रहा है, सॉरी वॉल्यूम सेम रह रहा है, तो डेंसिटी होता क्या है, मास अपॉन में वॉल्यूम।
तो वॉल्यूम कांस्टेंट हो गया, मास इंक्रीज कर रहा है तो ओवरऑल डेंसिटी will increase जब हम ऊपर से नीचे की ओर आ रहे होंगे। तो ये कुछ कॉन्सिक्वेंसेस निकल के आए बच्चों। इसी साइज में सिमिलरिटी होने की वजह से ही इनको हम ज़्यादातर एलॉय में यूज़ करते हैं, क्योंकि एलॉय बनाने के टाइम पे हम यही देखते हैं ज़्यादातर कि जो हमारे एलॉय क्यों बनाते हैं। जैसे मान लो लोहा है, अब ये लोहे से क्या होता है कि जनरली जंग लग जाती है इस पर, तो मैं चाहता हूँ लोहे की जितनी ही प्रॉपर्टी रहे लेकिन एक ऐसा मटेरियल बना दूँ जिसमें जंग ना लगे, यानी स्टेनलेस स्टील। लोहे जितनी स्ट्रेंथ है लेकिन उस पर जंग नहीं लगती है। यानी मैंने क्या देखा कि दोनों की केमिकल प्रॉपर्टीज सेम हो, ऐसा कुछ मैं मिक्स विक्स करके कुछ ऐसा सिमिलर बनाऊं। मतलब ज-, जहाँ पे एलॉयज फॉर्मेशन होता है तो एलॉयज के फॉर्मेशन में ये देखा जाता है ऐसे एलिमेंट को मिक्स करो जिनकी साइज सिमिलरिटीज हो, और यहाँ पे देखो फोर डी और फाइव डी की साइज सिमिलरिटीज आ गई। इसीलिए मैक्सिमम क्या होता है, डी ब्लॉक के एलिमेंट्स यूज होते हैं सा-, अ, एलॉयज बनाने में। ठीक है, लिख लो इसको बच्चों, आगे बढ़ते हैं। अब आगे बढ़ जाते हैं यार, ये पेज में कुछ नहीं। Formation of colored ions, इसका रीजन देखो यार, बहुत सारे कलर्ड आयंस बनाते हैं कौन, डी ब्लॉक के एलिमेंट्स। रीजन क्या है बताता हूँ भाई। रीजन बच्चों लिख लो, आयंस मतलब या फिर कलर हमें तभी शो होता है बच्चों जब क्या हो, थोड़ा सा ट्रांजिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो रहा हो, जब कभी किसी एक छोटे मतलब छोटे एनर्जी लेवल से हायर एनर्जी लेवल या फिर हायर से लोअर जाएगा तो इलेक्ट्रॉन्स क्या करते हैं, एनर्जी रिलीज करते हैं या फिर अब्जॉर्ब करते हैं। तो ये जो रिलीज करते हैं, जब कभी इलेक्ट्रॉन एनर्जी रिलीज करेगा तो जिस वेवलेंथ की एनर्जी इसने रिलीज किया है तो जो एमिट करेगा वो अपोजिट होगा। कहने का मतलब क्या है, कुछ ऐसा होता है, V I B G Y O R, VIBGYOR होता है, आपको पता है। मान लो इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ आया तो उसने कुछ एनर्जी क्या की, नीचे आएगा तो एनर्जी रिलीज करेगा, ठीक है। अब जो एनर्जी रिलीज की वो मान लो उसने रिलीज की इतनी एनर्जी, विबग्योर वाली एनर्जी, मतलब एनर्जी, अरे यार इक्वल टू एच न्यू होता है ना, एच न्यू, इसी को हम लिख सकते हैं एच सी अपॉन लैम्डा, यानी इस लैम्डा के करस्पॉन्डिंग जो एनर्जी थी उतनी रिलीज की जितनी की लैम्डा वो वायलेट कलर का है, ठीक है। तो जो हमें दिखेगा, हमें हमेशा अपोजिट दिखता है, यानी हमें रेड कलर की वेवलेंथ दिख रही होगी, कुछ कुछ ऐसा कहने का मतलब है। पर छोड़ो, ये अपने सिलेबस का पार्ट नहीं है, हमें बस इतना बताना है आखिर क्यों कलर्ड आयंस बनाते हैं डी ब्लॉक एलिमेंट। तो रीजन लिख लो बच्चों, इसके अंदर क्या होता है, D D transition, D D transition. इसके बाद अपन इनऑर्गेनिक में बच्चों जब कोऑर्डिनेशन कंपाउंड पढ़ेंगे तो हमें समझ आएगा कि जो डी ऑर्बिटल होती है बच्चों, डी ऑर्बिटल में पाँच सौ होते हैं ये, तो डी ऑर्बिटल क्या होती है बच्चों, स्प्लिट हो जाती है हमारी दो पार्ट्स में, ऑक्टाहेड्रल और टेट्राहेड्रल स्प्लिटिंग में अलग अलग होता है। ये मैंने ऑक्टाहेड्रल स्प्लिटिंग बनाया है, ऊपर हो जाता है हमारा ई जी ई जी और नीचे आ जाता है हमारा टी टू जी, जो कि हम बाद में समझेंगे। यानी डी ऑर्बिटल में ही स्प्लिटिंग होने के कारण अब तो इलेक्ट्रॉन क्या कर सकता है, नीचे से ऊपर जा सकता है। मान लो इलेक्ट्रॉन यहाँ है तो यहाँ से यहाँ पे जा सकता है या फिर यहाँ से यहाँ भी आ सकता है। यानी डी डी में, डी के अंदर ही ट्रांजिशन देखने को मिला इलेक्ट्रॉन्स का, जिस कारण से क्या हो सकता है, ये कलर शो करते हैं ज्यादातर। पर इसी में एक और क्वेश्चन पूछता है, वाई, वाई, uh, कंपाउंड्स, कंपाउंड्स या फिर सॉल्ट्स, कंपाउंड्स और salts of zinc are colourless. अब ये रीजन का आंसर बता सकते हो आप लोग, कलरलेस, अच्छा कलरलेस। इस क्वेश्चन का बच्चों क्या आंसर रहेगा? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जिंक की करके देखते हैं भाई। जिंक का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बच्चों कुछ होगा आर्गन, ये पता है ना, four S two three D ten. अब क्योंकि भैया इसमें डी के सारे इलेक्ट्रॉन भरे ही हैं तो भैया यहाँ पे ट्रांजिशन देखने को आपको क्या ही मिलेगा भाई। जब डी में थोड़ा वैकेंसी होगी तभी तो इलेक्ट्रॉन ऊपर से नीचे जाएगा, energy level D three D ten तो एकदम स्टेबल फॉर्म में, तो एनर्जी क्यों ही एक्सचेंज करेगा, समझ लो भाई। इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ क्यों जा रहा होगा, स्टेबिलिटी पाने के लिए, तभी कोई प्रोसेस स्पॉन्टेनियस होता है। तो यहाँ थ्री डी टेन में स्पॉन्टेनियस नहीं देखने को मिलता, यानी नॉर्मली जब तुम देखोगे तो जिंक हमें जितने भी आयंस बना रहा होगा, जितने भी कॉम्प्लेक्स है, जितने भी सॉल्ट, तो उस केस में जेड एन टू प्लस में भी जाके मैक्सिमम क्योंकि टू ई प्लस जा सकता है, डी ऑर्बिटल उसका फुलफिल्ड रहता है, it mean D D transition नहीं देखने को मिलता है। लिख लेना बच्चों, डी डी ट्रांजिशन पॉसिबल नहीं होता है और इस वजह से कलरलेस होते हैं इसके कंपाउंड जनरली। ठीक है, एक्सेप्शन है जिंक। क्यों होता है? क्योंकि भैया डी सबशेल पूरी तरह भरी हुई है बच्चों। ठीक है, लिख लिया, चलो आगे बढ़ते हैं यार। ओके, फिर भैया फॉर्मेशन ऑफ कॉम्प्लेक्सेस, रीजन यहाँ पे देखो लिखा ही हुआ है। ऐसा क्यों होता है बच्चों? आपको बताया साइज में सिमिलरिटीज आ जाती हैं, लगभग लगभग साइज इक्वल हो जाता है। तो मतलब क्या होता है, क्यों ये कॉम्प्लेक्स बनाते हैं? अभी तो हम कॉम्प्लेक्स चैप्टर पढ़े नहीं है, अभी के लिए समझो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड वो होते हैं जो कि एक Lewis acid plus Lewis base से मिलकर बनना होता है। एक ऐसा कंपाउंड जो कि किसी एसिडिक पार्ट जो कि लुईस एसिड होगी और लुईस बेस से मिलकर बनता है। लुईस एसिड क्या होती है सर? ऐसे स्पीसीज जो कि लोन पेयर को एक्सेप्ट कर लें वो लुईस एसिड होती हैं, ऐसे स्पीसीज जो लोन पेयर को डोनेट करते हैं वो बेस होते हैं लुईस वाले। ठीक है, लुईस की डेफिनेशन थी। अरहेनियस ने बोला था कि ऐसे स्पीसीज जो कि पानी में जाके एच प्लस दे दें वो एसिड्स, और जो कि पानी में जाके ओ एच माइनस दे दें वो अरहेनियस के लिए बेस थे। पर इन्होंने कोई पानी वाला कंसेप्ट नहीं किया, इसलिए ये सबसे एप्लीकेबल है। तो लुईस एसिड और लुईस बेस को जब मिलाते हैं तो भैया कुछ कॉम्प्लेक्स टाइप का कंपाउंड बनता है सर। अब ये क्यों ज्यादातर डी ब्लॉक के एलिमेंट्स बनाते हैं, तो उसका रीजन दिया गया है क्योंकि they have a small size, high ionic charge density and vacant d orbital. Vacant d orbital होने के कारण अब आगे आप समझोगे लिगेंड्स जैसा कुछ होता है, तो लिगेंड्स क्या करते हैं बच्चों, अपने इलेक्ट्रॉन पेयर दे देते हैं कहाँ पे, इन्हीं वैकेंट डी ऑर्बिटल में, और कॉम्प्लेक्स फॉर्म हो जाता है, जो कि हम कोऑर्डिनेशन चैप्टर में बढ़िया से पढ़ने वाले हैं, पर अभी के लिए इसको समझो। ठीक है, रीजन क्या है समझ आया? बोर्ड्स में आपको रीजन ही मेनली लिखने रहेंगे। अच्छा, tendency to act as catalyst, आखिर क्यों डी ब्लॉक एलिमेंट्स की टेंडेंसी सर ज्यादा होती है कैटलिस्ट की तरह बिहेव करने की, वो देखो समझो। इसका रीजन है बच्चों, maximum, they show maximum number of oxidation state. अब क्या होता है ऑक्सीडेशन स्टेट, इसको समझने से पहले थोड़ा कैटलिस्ट बताओ। कैटलिस्ट क्या होता है, जो सर रिएक्शन के रेट को क्या कर दे, इंक्रीज और डिक्रीज कर दे, यानी चेंज कर दे, एक तरीके से चेंज वर्ड हम यूज कर रहे हैं, यानी किसको चेंज कर दे सर, किसी रिएक्शन के रेट को चेंज कर दे, ऐसे स्पीसीज को हम बोलते हैं सर कैटालिस्ट। याद रखना, catalyst does not consume in a reaction, does not take part और consume in a reaction, take part in a reaction. Reaction में यूज नहीं होता, ठीक है, कैटलिस्ट ऐसा ही स्पीसीज होती है पर रिएक्शन के रेट को ऑल्टर कर सकने वाली ताकत रखता है। हालांकि अगर इंक्रीज करता है तो उसको कैटलिस्ट नॉर्मली बोलते हैं, अगर डिक्रीज करता है तो इनहिबिटर बोलते हैं। रीजन क्या है? ऑक्सीडेशन स्टेट। समझते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होता है बच्चों, लिखा क्या है ध्यान से पढ़ो। In chemistry the oxidation state और oxidation number is a hypothetical charge of an atom if it all bonds to the other atom were fully ionic. मतलब it describes the degree of oxidation, loss of electrons of an atom, and that is in conceptually the oxidation state may be positive, negative, zero. देखो क्या बोला गया है, ऑक्सीडेशन स्टेट को क्या बोला है, जब कोई एटम या फिर मान लो किसी मेटल का ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना है तो भैया देख लो मैक्सिमम नंबर ऑफ कितनी ये बॉन्ड बना सकता है, वही इसका मैक्सिमम क्या हो जाएगा, ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगा। ऑक्सीडेशन नंबर भी बोल सकते हैं इसी चीज को, मतलब कितने मैक्सिमम बॉन्ड बना सकता है, या बोले एक तरीके से मतलब आयनिक बॉन्ड की बातें की गई, और आयनिक बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन्स का क्या होता है, ट्रांसफर हो सकता है, तो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन भी देखने को मिल सकता है या फिर गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन भी देखने को मिल सकता है। ऐसे केस में जो मेटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को गेन करेगा या लॉस करेगा उसी को उसके ऊपर चार्ज लगा के हम बोल देंगे कि सर ये इसका ऑक्सीडेशन स्टेट है या नंबर है। अच्छा, ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने का फॉर्मूला देखो क्या होगा, कौन सा मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने का फॉर्मूला, क्योंकि कई सारे ऑक्सीडेशन स्टेट हो सकते हैं किसी एक मेटल के। तो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट निकालने का बच्चों फॉर्मूला देखो यहाँ पे लिखा हुआ है। सिंपली आपको क्या करना है, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन देखने हैं कहाँ पे, ये देख लेना डी ऑर्बिटल में, और जोड़ देना नंबर ऑफ एस के इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। अब मैं इसको बताता हूँ किस तरीके से अपन को यूज करना है। एनसीईआरटी में देखो अगर तुम टेबल की बात करो तो ये डिफरेंट एलिमेंट्स के अलग अलग ऑक्सीडेशन स्टेट दे रखा है और स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट को भी मेंशन कर रखा है। मैं थोड़ा सा कलर बदलता हूँ। स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट को डार्क से मेंशन किया, जैसे टाइटेनियम का प्लस फोर सबसे ज्यादा स्टेबल होगा, जैसे टाइटेनियम प्लस फोर भी शो करता है, टाइटेनियम प्लस थ्री भी शो करता है, टाइटेनियम प्लस टू भी शो करता है, पर सबसे ज्यादा स्टेबल बच्चों किसको बोला गया है, टाइटेनियम प्लस फोर को, ठीक है। रीजन कुछ होता होगा वो अभी नहीं पढ़ रहे हैं उस रीजन पे, पर प्लस फोर सबसे ज्यादा स्टेबल है। प्लस फाइव वेनेडियम का, प्लस सिक्स क्रोमियम का, मैंगनीज का प्लस सेवन, और यही प्लस सेवन मैक्सिमम, देखो पूरा मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट है पूरे d block elements की अगर हम बात करें प्लस सेवन, यहाँ पे इसका प्लस सिक्स, यहाँ प्लस फोर, ओ सॉरी स्टेबल वाला मैंने मार्क करना था, तो यहाँ पे इसकी स्टेबल प्लस टू और प्लस थ्री है आयरन के लिए, कोबाल्ट के लिए भी plus two plus three stable होती है, निकल के लिए प्लस टू ज़्यादा स्टेबल होती है, कॉपर के लिए प्लस टू ज़्यादा स्टेबल होती है, जिंक के लिए केवल प्लस टू ज़्यादा स्टेबल होती है, जिस तरह स्कैंडियम के लिए केवल एक। याद रखना स्कैंडियम और जिंक जो लास्ट वाले एलिमेंट्स हैं वो केवल एक ही ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं, वो प्लस थ्री और वो प्लस टू। क्वेश्चन पूछ सकता है ऐसा एलिमेंट का नाम बताओ जो कि लीस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर रहा हो, साथ ही साथ अकेले शो कर रहा हूँ, मतलब क्या है जिंक आंसर है क्योंकि सबसे कम दे रहा है प्लस टू, प्लस थ्री नहीं, प्लस थ्री तो एक ज्यादा बड़ा ऑक्सीडेशन स्टेट हो जाएगा, वो प्लस टू सबसे कम है और सिंगल ऑक्सीडेशन स्टेट है, ठीक है।
यहाँ पे कुछ स्टेबल ऑर्डर है। अच्छा मैं क्या बोलने वाला था सर, आपको समझाने वाले थे। हाँ, मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकालते हैं, number of unpaired electron plus S के इलेक्ट्रॉन। जैसे ये जो मैक्सिमम लिखा हुआ है, मान लो कि कोई दे दे कल को तुम्हें क्रोमियम दे दे, क्रोमियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है बच्चों, अगर मैं आर्गन इधर लिखूं, आर्गन के साथ सर होगा four S one three D five, याद है ना एक्सेप्शन वाला केस। तो भैया maximum number of unpaired electron देखने हैं डी में, कौन से अनपेयर्ड, तो पहले डी का डिब्बा बनाना है हमको। तरीका यही होगा, डी का डिब्बा बनाओ, एक दो तीन चार पांच इलेक्ट्रॉन भर दिए क्योंकि डी फाइव है, यानी नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन पांच आ गया सर, प्लस एस में कितने इलेक्ट्रॉन है वन है, यानी मैक्सिमम नंबर जो ऑक्सीडेशन स्टेट आ सकता है क्रोमियम के लिए वो प्लस सिक्स आ सकता है। क्या आप टेबल से भी यही दिख रहा है? हाँ जी सर, टेबल से भी क्रोमियम के लिए मैक्सिमम इतना आ रहा है। अगर मैंगनीज का अगर देखोगे तो सर ये हो जाएगा sir four S two three D five, four S, भाई एक ही तो बढ़ाना है हमें, तो four S two three D five अगर इसमें देखेंगे तो फाइव अभी भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, और एस के अंदर चाहे जितने इलेक्ट्रॉन्स हो, जैसे पेयर्ड नहीं देखने हैं मुझे, मतलब यहाँ पे तो अनपेयर्ड ही रखने हैं। अगर कल को यहाँ पे ऐसे हो जाएगा तो हमें देख लिखना है चार एक जगह पे, मतलब अनपेयर्ड लिखने, पर एस के अंदर टोटल इलेक्ट्रॉन जो है वही डाल सकते हैं, तो पाँच प्लस दो सात निकल के आ रहा है, यानी plus seven maximum oxidation state होगी मैंगनीज की। तो इस तरीके से कल को आपको कोई भी कंपाउंड दे सकता है, उसके आपको मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट लिखना आना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ जाए। अच्छा, फॉर्मेशन ऑफ इंटरस्टिशियल कंपाउंड, ये भी एक प्रॉपर्टी होती है d block elements की। इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स क्या होते हैं वो थोड़ा सा समझाता हूँ, उसके बाद ही ये फैक्टर हमें समझ आएगा। थोड़ा सा कलर इसका बदल देते हैं, बहुत बार लाल लाल हो गया है, हरा को मौका देते हैं। ठीक है, तो यार फॉर्मेशन ऑफ इंटरस्टिशियल कंपाउंड, इसको समझते हैं क्या होता है सर। इंटरस्टिशियल कंपाउंड देखो बनते कैसे हैं, compounds compounds in which in which small atoms atoms like carbon, hydrogen, nitrogen are get fitted in the voids of lattice. Uh, these compounds these compounds लिख लेना बच्चों, ये इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, are known as known as interstitial interstitial compounds। मतलब क्या है, वॉइड वगैरह आपने थोड़ा बहुत नाम सुना होगा। वॉइड मतलब जैसे मान लो यहाँ पे मुझे चार एटम को रखना है, तो मैंने एक लैटिस के अंदर चार एटम रख दिए, तो बीच में जो खाली जगह बच्चों बच गई, इसी बीच में खाली जगह को क्या बोलते हैं हम लोग, वॉइड बोलते हैं। इस खाली जगह को वॉइड बोलते हैं।
कई बार क्या होता है इसी वॉइड के अंदर छोटे छोटे एटम जैसे कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन आके यहाँ फिट हो जाते हैं, ठीक है, रिएक्ट नहीं करते हैं, इन एटम से रिएक्ट नहीं कर रहे हैं बल्कि आके फिट हो जा रहे हैं क्योंकि साइज में छोटापन है। और ये डी और डी ब्लॉक के एलिमेंट क्यों ज्यादा देते हैं, इसका रीजन ये है बच्चों कि डी ब्लॉक के जो वॉइड्स होते हैं, मतलब डी ब्लॉक वाले जो एलिमेंट्स हैं उनके जो लैटिस के अंदर वॉइड्स हैं वो लगभग लगभग रेगुलर शेप के होते हैं, रेगुलर साइज के होते हैं। मतलब अगर मैं एस ब्लॉक के एलिमेंट्स का जो लैटिस है उसकी बात करूं तो एस ब्लॉक वाले बहुत हाई वॉइड्स बनाते हैं, high size of void, high size या फिर लार्ज साइज लिखना चाहिए, हाई क्या होता है सर, लार्ज वॉइड्स बनाते हैं एस ब्लॉक के। अगर मैं बात करूं पी ब्लॉक के तो बड़े ही छोटे यानी स्मॉल वॉइड्स होती है इनकी, तो बहुत ज़्यादा अगर बड़ा वॉइड है तो भी आके बढ़िया से नहीं बैठ पाएगा ये जो छोटे छोटे एटम है। अगर बहुत छोटा वॉइड है तो भी आके नहीं बैठ जाएंगे। पर अगर मैं बात करूँ डी ब्लॉक एलिमेंट्स की तो उनके अंदर रेगुलर साइज देखा गया वॉइड्स का, इस वजह से ज़्यादा से ज़्यादा क्या बनाते हैं, इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स बनाते हैं। जैसे कि मान लो ऐसे लिख देगा F E O zero point three. तो अब यहाँ पे देखो एक तरीके से क्या समझ आ रहा है कि आयरन मेटल के अंदर ऑक्सीजन के कुछ एक एटम्स कंपोजिशन 0.3% में बैठे हुए हैं उनके वॉइड्स में। आयरन का जो लैटिस होगा उसके अंदर ऑक्सीजन के वो जुड़ गए हैं। यानी इस टाइप के जब भी कंपाउंड्स बनेंगे, इंटरस्टिशियल कंपाउंड जब भी बनेंगे, तो थोड़ा सा लिख लेना यहाँ पे यार, थोड़ा सा मुझे जगह क्रिएट करनी पड़ेगी बच्चों, तो जगह कैसे क्रिएट करेंगे सर, चलो यहाँ पे लिख लेना they are non stoichiometric, they are मतलब ये जो कंपाउंड्स हो गए नॉन स्टोकियोमेट्रिक होंगे, स्टोकियोमेट्री नहीं फॉलो हो रही होगी। साथ ही साथ दे आर इनर्ट, ये भी लिख लेना बच्चों, दे आर इनर्ट, ठीक है। ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इसको आप लोग जरूर मेंशन कीजिएगा अपने नोटबुक के अंदर, ठीक है। रेगुलर साइज होने की वजह से वॉइड्स का हमारे डी ब्लॉक एलिमेंट्स क्या करते हैं भैया सर, शो करते हैं हमारी ऐसी प्रॉपर्टीज, ठीक है। ये चैप्टर थोड़ा बोरिंग लग सकता है, मैं पहले ही बोला था, परंतु क्या करें मजबूरी है, पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा Alloys Formation, इसका रीजन क्या है sir, due to lanthanoid contraction, lanthanoid contraction. और इसी तरीके से बच्चों और नीचे जाओगे ना तो एक आता है actinoid contraction, actinoid contraction actinium से शुरू होता है, तो दोनों ही की वजह से साइज में लगभग लगभग सेम हो जाते हैं कॉन्ट्रैक्शन। तो साइज क्या होता है, सिमिलर हो जाता है, साइज सिमिलर हो जाता है। और एलॉयज बनाने के लिए हमें दो एटम को मिक्स करके क्या बनाना है, एक एलॉय बनाना होता है। तो जनरली हम देखते हैं एटम्स को मिक्स करने के टाइम पे एटम्स का जो साइज होना चाहिए वो लगभग लगभग सिमिलर होना चाहिए। इस वजह से डी ब्लॉक में क्योंकि पहले ही साइज सिमिलर मिल रहा है तो ज़्यादा से ज़्यादा यूज होता है इनका एलॉय बनाने में। कुछ एक इंपॉर्टेंट एलॉयज हैं जैसे कि बच्चों ब्रास हो गया, इंपॉर्टेंट एलॉय है, किसके मिक्सचर से बनता है, देखो आप पे लिखा है कॉपर और जिंक के मिक्सचर से बनता है। फिर ब्रॉन्ज भी इंपॉर्टेंट है जो कि एनसीईआरटी में भी दे रखा है, जो कि कॉपर और टिन के उससे मिक्सचर से बन रहा है। स्टेनलेस स्टील लिख लेना, बड़ा हाईली इंपॉर्टेंट है। स्टेनलेस स्टील क्रोमियम, आयरन और निकल के उससे बन रहा है। नॉर्मल स्टील में कार्बन और आयरन और निकल होता है, समझ लेना। तो ये थोड़े थोड़े बच्चों इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनको आपको हाईलाइट करके लिख लेना है। नाइक्रोम अगर याद कर सकते हो तो नाइक्रोम याद कर लेना, एल्स ज़्यादा जरूरी नहीं है, इतने ज़्यादा से ज़्यादा याद रखना है। कॉन्स्टेंटन भी लास्ट में लिखा है, ये भी एक बार को पेपर में पूछा गया है, इसलिए भी इसको लिख लेना, ठीक है। एनसीईआरटी में हालांकि ये नाइक्रोम कॉन्स्टेंटन नहीं मेंशन है, ये ऊपर के एनसीईआरटी के अंदर मेंशन है, ठीक है, लिख लो इसको। अब आ जाओ यार, इस क्वेश्चन का भी आंसर दे देता हूँ जल्दी से कि आखिर कौन अच्छा Reducing Agent होगा, सी आर टू प्लस या फिर एफ ई टू प्लस। देखो इस टाइप के क्वेश्चन जब भी आएंगे बच्चों, सबसे पहले समझो Reducing Agent होता क्या है। Reducing Agent सर वो होता है जो किसी को रिड्यूस कराए, किसी को क्या कराए बच्चों, रिड्यूस कराए, उसी को हम बोलते हैं Reducing Agent अच्छा होता है, ठीक है। अब सामने वाले को रिड्यूस कराना है, रिड्यूस कराने का मतलब होता है sir gain of electron, gain of electron मतलब सामने वाले को इलेक्ट्रॉन देना होगा। अगर तुम्हें मुझे रिड्यूस, मैं तुम्हें रिड्यूस कराना चाह रहा हूँ, मतलब मैं तुम्हें इलेक्ट्रॉन दे दूं, मतलब मैं अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन निकालूं, यानी जो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन अच्छा करा लेगा, यानी जो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन करा लेगा सर वो तगड़ा क्या होगा, Reducing Agent. तो देख लेते हैं कौन इलेक्ट्रॉन्स को देना चाहता है। तो सी आर टू प्लस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो ये आ जाएगा four S zero three D four. अब ये कैसे लिख दिया, चलो मैं पहले सी आर का लिखता हूँ, कुछ बच्चे कंफ्यूज हो रहे होंगे। एटॉमिक नंबर चौबीस होता है बच्चों, तो हम लिखेंगे आर्गोन, फिर आ जाएगा four S two three D six आना था, पर ये क्या हो जाता है हमारा एक्सेप्शनल केस है, four S one three D five में हमारा चला जाता है। अब मैं बात करूँ आयरन की, आयरन की सर हो जाएगी एटॉमिक नंबर छब्बीस, शक्ति वकर मन फी कुनी गुना, ठीक है। तो ये हो जाएगा सर आर्गन अठारह हो गए, अठारह के बाद बचे आठ, तो four S two three D six, ठीक है। अच्छा बच्चों ध्यान से अब इन दोनों स्पीसीज को देखना, परंतु अभी सी आर टू प्लस पहले कंबाइन कर लेते हैं। सी आर टू प्लस की अगला इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखे तो पहला इलेक्ट्रॉन निकलेगा कहाँ से, फोर एस से, तो फोर एस जीरो हो जाएगा, और दूसरा इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकलेगा तो ये थ्री डी फोर में चला जाएगा। अच्छा एफ ई टू प्लस बनाएंगे तो पहला इलेक्ट्रॉन बच्चों कहाँ से निकलेगा, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन क्योंकि एस में है तो दोनों ही एस से ही निकल जाएंगे, यानी फोर एस जीरो हो जाएगा और थ्री डी सिक्स हो जाएगा। क्यों मैंने पहले फोर एस से निकाला, क्योंकि भाई fourth shell outer most shell है, आउटर मोस्ट से ही पहले इलेक्ट्रॉन निकलेगा इसलिए सर, यानी हमने दोनों के लिए सर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख, थोड़ा सा इसको डिलीट मारता हूँ। दोनों के लिए क्या किया, दोनों के लिए बच्चों इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख दिया, इधर क्रोमियम के लिए लिख दी और इधर मैंने आयरन के लिए भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख दी। अब ध्यान से देखो, ये थ्री डी फोर में है, ये थ्री डी सिक्स में है, अच्छा बच्चों, एक चीज कंसेप्ट याद रखना कि डी थ्री ज़्यादा स्टेबल होता है डी फाइव से और डी टेन तो सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है। ये चीज़ कंसेप्ट आपको थोड़ा सा इसमें याद रखना होगा। हालांकि आप सोच रहे हो कि D five half fill state है सर, वो सबसे ज़्यादा स्टेबल होनी चाहिए, नहीं, मतलब डी थ्री से तो ज़्यादा होनी चाहिए थी, पर ऐसा नहीं है क्योंकि डी थ्री में भैया क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग देखी गई, मतलब डी ऑर्बिटल स्प्लिट हो जाती है जो कि आप कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में समझोगे, और वहाँ पे डी थ्री ज़्यादा स्टेबल आ जाती है डी फाइव कॉन्फ़िगरेशन से। तो अभी के लिए डी थ्री ज़्यादा स्टेबल। अच्छा ध्यान से देखो तो ये डी फाइव में जाना चाहेगा कि डी थ्री में, क्योंकि आपको पता है डी थ्री ज़्यादा स्टेबल है और ये डी थ्री के बहुत ही पास है। डी फोर मतलब एक इलेक्ट्रॉन दे दे भाई, अगर डी फोर कॉन्फ़िगरेशन है इससे एक इलेक्ट्रॉन निकाल दे तो डी थ्री बन जाएगा, यानी ये चाहता है अपना इलेक्ट्रॉन निकल जाए। क्रोमियम क्या चाहता है, इलेक्ट्रॉन निकल जाए, यानी सी आर थ्री प्लस पे चला जाए और बढ़िया सा क्या कर दे, रिड्यूस कर दे। भाई इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा तो यही इलेक्ट्रॉन तो सामने वाले को देगा और सामने वाला लेके रिड्यूस हो जाएगा, यानी ये बहुत अच्छा Reducing Agent होगा। जबकि इसकी बात अगर मैं करूं आयरन की, तो ध्यान से देखो थ्री डी सिक्स है, तो ये थ्री डी सिक्स से चाहेगा बस क्या कि थ्री डी फाइव बन जाए। एक इलेक्ट्रॉन क्या चाहेगा ये, इसका रिलीज हो थ्री डी फाइव बन जाए, परंतु यहाँ भी एक इलेक्ट्रॉन रिलीज होगा, यहाँ भी एक इलेक्ट्रॉन रिलीज होगा, पर ये बहुत तेजी से कहेगा because three D D D three ज़्यादा स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है देन डी फाइव, तो ये भी एक ही इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा और डी फाइव कॉन्फ़िगरेशन में जाएगा, ये भी एक इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा, डी फाइव कॉन्फ़िगरेशन में जाएगा, पर जल्दी से रिलीज ये कर देगा, इस वजह से स्ट्रॉन्गर कौन हो जाएगा बच्चों, सी आर टू प्लस। समझ रहे हो रीजन क्या हुआ कि sir D three configuration will be more stable than D five, इस वजह से इस प्रोसेस में जल्दी ज़्यादा एनर्जी रिलीज होगी, जो भी तुम समझ सकते हो ये तेजी से हो जाएगा और ये धीमे धीमे होगा, मतलब एक ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, एक थोड़ा सा वीक होगा, समझ रहे हो, होंगे दोनों ही क्या एक तरीके से Reducing Agent. पर पावर की बात करोगे तो chromium will be more reducing than iron. चलो बच्चों, वीडियो की लेंथ बड़ी होने को देखते हुए मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। अगली वीडियो के अंदर सारा का सारा डी ब्लॉक पूरी तरह मैं चाहूँगा ख़त्म कर दूँ, और बचा हुआ कंसेप्ट कितना है यार अगर देखें तो कंसेप्ट कुछ भी नहीं है। अच्छा इलेक्ट्रोड पोटेंशियल का थोड़ा बहुत कंसेप्ट बचा हुआ है, बस उसको ख़त्म करने के बाद अपन इस चैप्टर को ख़त्म कर देंगे, ठीक है। एफ ब्लॉक में फिर थोड़ी बहुत प्रॉपर्टीज़ हैं, आ, फिर लास्ट में एप्लीकेशंस ऑफ डी ब्लॉक पढ़ना है, जिसमें हमें ज़ीगलर नाटा कैटलिस्ट यही सब थोड़ी बड़ी चीज़ें। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। होपफुली मैं मान के चलता हूं कि आप पढ़ाई अच्छे से कर रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं Nand Kishore Classes चैनल पे बढ़िया से आप वीडियोस देख रहे हैं, और अगली वीडियो में जब भी मैं मिलूंगा आपको इस वीडियो की सारी की सारी प्रायर इन्फॉर्मेशन होनी जरूरी है, because D block भैया बोरिंग चैप्टर के साथ साथ बहुत ही जल्दी नंबर देने वाला चैप्टर भी है। अगर आपको डेटा याद होगा तो आप यूं ही नंबर ले आएंगे, ठीक है। Thank you so much for watching. मेरा नाम है विवेक कुमार, अब मैं विदा लेता हूँ। जय हिंद सभी को।